हिंगनघाट में एक दिल दहला देने वाली घटना हुई है, जहां एक महिला ने मानसिक तनाव में पति की आत्महत्या करने के बाद अपनी ढाई साल की बेटी का गला घोंटकर हत्या कर दी। इस हृदय विदारक घटना ने समाज को स्तब्ध कर दिया है और शोक व्यक्त किया जा रहा है। शाम को भूकंप आया।
हिंगनघाट के टुकड़ोजी वार्ड में अपने पिता से मिलने पहुंची 35 वर्षीय कविता मोहदुरे ने अपनी ढाई साल की बेटी की गला दबाकर हत्या कर दी। ढाई साल की बच्ची का नाम आराध्या है। घटना हिंगनघाट के टुकड़ोजी वार्ड के आशीष नगर इलाके की है। शाम को घटना का पता चला और समाज सन्न रह गया। पुलिस ने अपनी जांच शुरू की। कविता के पति नरेंद्र मोहदुरे ने कुछ दिन पहले वर्धा में एक जिनिंग के पीछे एक कुएं में कूदकर आत्महत्या कर ली थी। हिंगनघाट में चर्चा है कि कविता ने पति की आत्महत्या के बाद अवसाद के चलते यह कदम उठाया होगा। महज आठ दिनों में पूरा परिवार उजड़ गया है। हालांकि यह अवसाद और मानसिक तनाव के कारण हुआ था। हिंगनघाट पुलिस सटीक कारण की जांच कर रही है। अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी दिनेश कदम, पुलिस निरीक्षक संपत चौहान और पुलिस उप निरीक्षक ठाकरे मौके पर पहुंचे। पुलिस आगे की जांच कर रही है।